What is vastu chakra? Vastu chakra क्या है? Vastu Chakra ये छोटा सा टूल है जो सब आप सबके पास है, जिसको हम प्रोटेक्टर भी कहते हैं 360 डिग्री में। और इन्वेंशन और डिस्कवरी जैसे दो चीज़ें होती हैं। मैं ये नहीं कहूँगा ये मेरा निकाला गया, इसका रूपांतरण हुआ, थोड़ा सा मैंने इसको इंडियन चीज़ों के अनुसार कस्टमाइज़ किया, कुछ वैदिक पार्ट इसमें कस्टमाइज़ किया। इसका जो टोटली क्रेडिट जाता है वो जाता है Feng Shui को। Feng Shui में ऑलरेडी ये सर्कल यूज होता है। वो अब जैसे हमारे पास यहाँ पर 32 दिशाएं हैं, उनके पास 24 दिशाएं हैं, वो 24 डायरेक्शंस को इसमें कवर करते हैं। ई है, ई वन है, ई टू है, S C one, S C two, S C है, इस प्रकार से वो उनके पास 24 डायरेक्शंस हैं। और हर डायरेक्शन क्या क्या रिजल्ट देती है, हर साल वो कैसा रिजल्ट देती है, उसकी पूरी की पूरी डिटेल, डिटेलिंग Feng Shui में वो यूज करते हैं। आप अगर Feng Shui के कंसल्टेंट्स के पास देखेंगे, लाल रंग का होता है या बड़ी ट्रे वाला होता है और कहीं बस ट्रांसपेरेंट होता है। ट्रांसपेरेंट वो फटाफट ग्रिड करने के लिए कर लेते हैं, या लाल वाला होता है जिसको वो हाथ में प्लेट की तरह होता है, उसको पकड़ के वो जगह के सेंटर पे खड़े होकर देखते हैं कि ये जोन इस साल ऐसा रिजल्ट देगी, इस साल ऐसा रिजल्ट देगी। तो इसका जो बेस है वो Feng Shui है, वहां से डिराइव हुआ, इंडिया में आया, कुछ कंसल्टेंट्स ने इसको उठाया, अपने अनुसार इसको थोड़ा सा कस्टमाइज किया, जो कि बहुत अच्छे उसके रिजल्ट्स आए, प्रैक्टिकली यूज करना शुरू किया लोगों ने। क्योंकि सबसे बड़ा Vastu में पंगा क्या होता है, समय बदलता रहा। पुराने टाइम पे आज से 25 30 40 साल पहले तक ईस्ट मतलब ईस्ट होती थी, दूसरी डायरेक्शन साउथ ईस्ट होती थी, ये साउथ होती थी, वेस्ट। तो हाथ से ही कहते थे कि ये साउथ ईस्ट डायरेक्शन है। अगर किसी व्यक्ति का घर नॉर्थ ईस्ट है, थोड़ा सा टेढ़ा, वो सारे नॉर्थ ईस्ट मानते थे, कोई टूल ही नहीं था उसको डायग्नोज करने को, उसको डिटेक्ट करने को, उसको एग्जैक्टली ग्रिड करने को कि नॉर्थ ईस्ट है कि नहीं। तो वहां से ये चीज़ आई, लोगों ने इंडिया में यूज़ करना शुरू किया। पिछले 7-8 साल में अच्छा डेवलप हुआ। जब मैंने देखा, मैंने भी इसके ऊपर थोड़ा सा काम किया, बहुत लोगों ने अलग अलग तरह से ये आ रहा है, अलग अलग नामों से ये आ रहा है। तो इसमें कमर्शियल पार्ट नहीं था, इसमें Vedic Vastu का पार्ट नहीं था, इसमें मर्म स्थान कवर नहीं हो रहे थे। हमने जो 10 चीज़ें कवर की हैं, इसमें हमने मर्म स्थान कवर किए हैं जो कोई कवर नहीं करता। हमने इसमें डायरेक्शन एज पर Vedic Vastu जो डिफॉल्ट हमने कवर किए हैं, क्योंकि Vedic Vastu में डायरेक्शंस तो आ जाती है, पर Vedic Vastu के एलिमेंट्स नहीं आते कहीं पे कि कौन सा एलिमेंट Vedic Vastu में निकले, किसी और में नहीं आता, वो हमारे वाले में आता है। इसमें entrance पॉइंट कवर हो रहे हैं। जब आप हम कमर्शियल Vastu करेंगे तो कमर्शियल Vastu में चौंसठ पॉइंट्स होते हैं, एंट्री पॉइंट, चौंसठ योगिनी, वो भी हम इसमें कवर करते हैं। Direction as per feng shui इसमें आ रही हैं, sunstream और moonstream वो दोनों के दोनों इसमें कवर हो रही हैं, किसी vastu chakra में नहीं होती। दोषास जो हैं वो इससे आप इजीली डिटेक्ट कर सकते हो। उस पर आप Organic और Solar एनर्जीज जो हमारी पीजे एनर्जीज हैं वो इससे इमीडिएटली डिटेक्ट हो सकती हैं। हमें अगर देखना हो किसी घर में गुण और उसके एलिमेंट्स, कौन कौन से गुण और कौन कौन से एलिमेंट्स हैं, तामसिक है, राजसिक है, सात्विक है, पंच तत्व as per feng shui as per Vedic, वो इसके अंदर कवर हो जाते हैं। महामर्म स्थान जो मेजर कोर वाइटल पॉइंट्स हैं बॉडी के, वो इसके साथ इमीडिएटली कवर हो जाते हैं, और कमर्शियल एंट्रेंसेस। तो जैसे ये दस पॉइंट है, नॉर्मली कोई भी आप उठा लोगे मार्केट में पाँच से छः कवर करता है, और सबकी कीमत बहुत है, दो हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार रुपये तक है। हम बड़ा सस्ता भेज देंगे आपको, तो चलो फ्री है कोर्स में। अदरवाइज मैं चाहता हूं कि मैक्सिमम लोग इसको यूज़ करें, हर व्यक्ति अपने घर में रखे, इसको प्रैक्टिकली यूज़ करके देखे उसके घर में कौन सी दिशा में कौन सा फॉल्ट है, एटलीस्ट वो खुद इसको डायग्नोज कर सके। ठीक है, तो हम इस सारी चीज़ को अभी इसमें कवर करेंगे और आई होप कि आप इसका अगर रेगुलर यूज़ करोगे, आपने अगर एक बार बीस से पच्चीस नक्शों के ऊपर इसको यूज़ कर लिया तो ये आपको रट जाएगा हमेशा के लिए, और ये पे ऑफ करता है। और सारी की सारी गेम सिर्फ इसमें है, ये फॉर्मूला है, दिखने में एक आम लग रहा है, इसको आप देखना शुरू करोगे तो कितना कुछ इसके अंदर कंटेंट लिखा है। हम इसको रीड करेंगे, जो इसके अंदर कलर स्कीम्स दी हैं वही उसकी रेमेडीज है। आप इसको रखोगे आपको फॉर्मूला समझ आ जाएगा। किसी क्लाइंट का काम करना है, नक्शा वो हाथ से भी बना देगा, उसके ऊपर रखो, एक सेकंड में डिटेक्ट कर दो। अगर आपका कोई क्लाइंट है जिसका आप ऑनलाइन काम कर रहे हो, आप, मैं तो गूगल अर्थ के ऊपर इसको लगा देता हूँ, गूगल अर्थ का नक्शा खोलता हूँ, सेंटर लेता हूँ, उसको स्नैपशॉट लेता हूँ, उसको उसके ऊपर लगा के साथ ही में चेक करके बताता हूँ कि कौन कौन सी जोन में फॉल्ट है। इतना ईजी हो जाता है क्लाइंट का काम करना कई बार इंस्टेंटली। ठीक है जी, आइए सीखें। फोन बजा था यार किसी का, म्यूट कर लो, वीडियो के बीच में फोन गलत हो जाता है। अच्छा उधर बजा था। मर्माज इन आउटर पैराफेरी, मरम स्थान।